So, hey public, कैसे हो सारे यार, I hope सब बढ़िया होंगे, and guys, अब जो हमारी excitement का level है ना, हमारे Apex Mobile के season 2 के update के लिए धीरे धीरे अब बढ़ने वाला है, क्योंकि हमारा जो season 2 का update है, आने वाले 17 डेस के अंदर आने वाले है, हाँ दोस्तों, सिर्फ 17 दिन बचे हुए है, and उसी के साथ आज की इस वीड़ो में मैं आप लोग को देने वाला हूँ, season 2 के अभी तक जितनी भी early leaks आई है, जितनी भी early information आचुकि है, सारी आज की इस वीड़ो में आपको मिलने वाली है, and उसी के साथ अभी पहुत कुछ आरा बाकिया है, guys, जहां पर पूरे excited रो, and अगर वीड़ो जरस भी पसंद आती है, लाइक करना, बिल्कुल भी मत भूलना, फड़ा फट से लाइक कर दो, तियर सबसे पहले चीज की तरह बड़े, so public, जैसे कि आपको पता है, जब भी हमारे एक नया season आता है, उसकी एक नई theme होती है, and उसका theme name भी होता है, तो अभी के लिए तो season 2 क कोई भी theme name या उसकी कोई theme अभी तक leak नहीं होई है, बस अब हमें कुछ और दिन ही wait करना है, जैसे ही अभी 17 days बाकी है, जैसे ही आपर 10 या 8 दिन बाकी होंगे, वैसे ही फड़ा फट यहापर leaks आती जाएंगी, तो जैसे ही आएगी, मैं तो आप लोग को जरूर से दिखा अगर आप लोग को फड़ा फट लीक्स देखनी है, जाओ अपने भाई के डिस्कॉर्स अरोर को फड़ा फट से जाइन कर लो, नीचे मेरे description में लिंक देती है, जैसे लीक्स आएंगी, मैं फड़ा फट से सबसे बहले यहीं पर अपलोड करने वाला हूँ, तो फड़ा यहाँ पर क्लिक करोगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो season 1 का logo, तो अगर आप दोनों को match करोगे, तो पूरा आपको as it is, same मिलेगा, तो अब आपका question हो सकता है, कि भाई अभी तो यहाँ पर season 1.5 चल रहा है, तो हमें कोई नया logo इस बार cold snap में देखने को क्यों नहीं मिल तो guys इसका reason है कि अभी भी हम लोग पूरी तरह season 1 के अंदर ही है, हाँ दोस्तों यहाँ पर अभी भी पूरा season 1 ही चल रहा है, क्योंकि हमारा जो एक पूरा season है, उसका जो session है, पूरे 2 महिने तक रहने वाला है, तो अब जो July के अंदर है, 13th July को, हमें new season, यानि की season 2 देखन अब बात कर लेते हैं, हमारे upcoming BR Map Kings Canyon के बार में हाँ दोस्तों जिसके लिए बहुत लोग एक्साइटेड है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इसके footage दिखा देता हूँ, इसका credit जाता है, पूरे हमारे IGN के YouTube चैनल को, हाँ दोस्तों, इनको ही credit जाता है, अब मैं आप लो अल्डी खेलने के लिए दिया गया था, तो वहीं से यहाँ पर IGN को भी मिला होगा, जैसे कि आप इस clip के अंदर देख सकते हो, यहाँ पर हमें Fade Legend देखने को मिल जाते हैं, तो इससे confirm होता है कि यह Global Version की ही clip है, जैसे कि देख सकते हो, जैसे यह लोग यहाँ पर Maps के उपर क Size देख सकते हो, 657 MB, तो अल्मोस्ट यहाँ पर 60 MB तक इसका Size रहने वला है, और उसे के साथ यहाँ पर इससे confirm होता है कि आने वला था, बट यहाँ पर आया नहीं, इसका भी Reason आपको पता है, तो इसलिए शायद उन्होंने Season 1 के अंदर नहीं किया, बट यहर कोई Tension की बात अब मैं आप लोगों को इसका एक और प्रूफ दे देता हूँ, जैसकी स्क्रीन के ओपर देख सकते हो, यह हमारे Apex Mobile का जब Global Launch हो था, उसके यहाँ पर Gameplay Trailer Season 1 का, यहाँ पर भी इन्होंने जब Fade की Entry करवाई थी, जैसकी देख सकते हो, यहाँ पर भी Fade की Entry के पीछे प Optimization में भी, अभी जो बंदे कमेंट करने वला है कि भाई इससे तो Game का Size बढ़ने वला है, तो मतलब इससे यहाँ पर काफी यह प्रॉब्लम्स ना आ जाए, तो उनके लिए भी आगे मैं बात करने वाला हूँ, टेंशन मतलो, अब हम लोग बात कर लेते हैं हमारे Upcoming Legend के बार कि मुझे हजी आ रही है, क्योंकि यार जैसागी देख सकते हैं यहाँ पर यह चो Legend का पोज है ना, यह है मिरेच का, यानि कि अपने बाबुराओ वला, मतलब यार में क्या ही बता हूँ, यह प्लब क्या ही पोज है यह एड उसके ओपर यह जो मॉडल है, यह है लोबा का, भाई कोई सेंस मनता है इस बात का, मतलब यार मुझे कमेंट्स में बताना, और उसके साथ अगर इसका नाम देख सकते हैं, यहाँ पर है रेविनेंट यार क्या ही रोडे जोल मचा रखा है, मतलब गेम के पूरे सस्ते नशे हैं, मतलब तीन तीन लेजेंड को मिक्स कर दिय तो गाइस यहाँ पर इससे अभी तक लग रहा है, इसके नाम से अभी तक लग रहा है कि नेक्स लेजेंड अभी रेविनेंट हो सकता है, क्योंकि अभी तक इन गेम फाइल्स में रेविनेंटी ज्यादा हाइलाइट लग रहा है, तो होप से यहार देखते हैं अभी रेव पहली मैं आपको लीक्स दिखा चुका हूँ जो की सारी अब थमिंग है एंड उसी के साथ दोस्तों अब जो हमारा रेविनेंट है वो यहां पर तभी कंफॉर्म होगा जब कुछ दिनों के अंदर उसके यहां पर लोबा के जैसे पीस कार्ड की लीक्स आ जाएंगी जैसके आ अगर ऐसी रेविनेंट किया जाती है तो समझ लो रेविनेंट यहां पर कंफॉर्म है तो उसकी टेंशन मतलों है तो बताई दूँगा एंड उसी के साथ एक इंपॉर्टेंट चीज आप लोग मुझे बहुत पहले कमेंट कर रहे थे जब यहां सीजन स्टार्ट हुआ था कि भाई हमारे 50 Sandicate Gold Coins कहा है जिनोंने Battle Pass लिया था एंड एक Apex Pack तो जाओ यार पड़ाफर से अपने Mailbox ने अगर आप लोगों ने यहां पर Season 1 का Battle Pass पर्चेस किया था तो जाओ अपने Mailbox में आपको यहां पर यह वला आपका Gift मिल जाएगा यार पड़ाफर से जाओ क्लेम कर कि यहां जिससे ते ते यहार मैग परसनली काफी जादा खुश हूँ यहां पर फाइनली Bunny Hop को Nerf कर दिया गया हां दोस्ते यहां पर आप देख भी सकते हो Officially Apex Mobile ने Announcement भी कर दिये और इनों ने भी यहां पर लिखा है कि हम लोगों ने भी काफी सारी क्लिप्स देखिया Bunny Hop पिंग की एंड यार मैं क्या ही बताऊं मनलब आइपड वाले प्लियर्स ट्रेंस से भी ज्यादा फास्ट यहां पर Bunny Hop कर रहे थे पूरा Infinite जो Bunny Hop है तो इसको यह लोग यहां पर Nerf करने बले हैं यहां पर नीचे लिखा भी है कि we will include a fix in our upcoming next update तो यहां पर दोस्ते इसके बैलेंस किया है अभी आप जितनी फास्ट यहां पर Bunny Hop कर पाते हो अपडेट आने के बाद उतनी फास्ट यहां पर नहीं कर पाओगे कुछ लिमिटेशन लग जाएगी तयर अभी जितना उचलना है उचल लो यहां पर अपडेट के बाद नहीं हो पाएगा एंड उसी के सा हले हां दोस्तों सेम ऐसा जैसा इन्होंने soft launch के अंदर भी किया था resource के अंदर डाला था तो वैसी यह लोग king's cannon को resource pack के अंदर डालेंगे जिससे आपर बाहर का size नहीं बढ़ेगा तो उसकी tension मतलो एंड यहां पर अब मैं आपको बता दू अप्डिवाइशन के ओपर भी ए इन गेम भी यह लोग काफी सारे surveys को run करते रहते हैं जिससे आप यह लोग हम लोग से यहां पर in-game feedback भी लेते हैं और और भी इन्होंने काफी सारे updates के ओपर यहां पर काम किया जैसके इन्होंने लिखा server optimization जो कि यह obviously बात है यहां पर हो चुकी है 11 MB के updates से सारे ping issues को fix कर दिय गया है और बचा है खाली गेम के optimization और मैच मेकिंग के अंदर जो issues आते हैं उसके लिए तो यार make sure कोई भी हमें tension लेनी की बात नहीं है obviously बात है लोग update यहां पर most probably season 2 के अंदर ही push करने वाले है तो काफी ज्यादा है और हाइप बनने वाली है जिस दिन ही आपर बस यहां प पर कोई date mention नहीं है date खाली battle pass के अंदर ही mention है तो most probably उस दिन भी rank reset हो जाना चाहिए और hopes आप लोगो को वीडियो पसंद आई होगी मैं जानता हूँ काफी यह लंबी बन गी है और अगर आप लोगों आप यहां तक वीडियो देखिया नीचे red heart comment कर दो यार मुझे पता भी चलना चाहिए और इससे आपकी excitement का भी बाता चलता है नीचे पटापट से red heart comment करो चैनल पर नहीं है और सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके अपने bell icon को क्लिक करो तीन option आएंगे उस बिसे सबसे पहला यहाँ पर all option को जरूर से set करना ही करना है उसको यहाँ पर click कर दो and